सो गाइस आज है हमारे पास Hyundai की Verna। अभी इसमें प्रॉब्लम क्या ना, इसका जो बाकी का सब सिस्टम है हीटिंग का वो पूरी तरीके से काम कर रहा है, और एसी का जो सिस्टम है ना, अभी एसी अपन ऑन किए ना तो गाड़ी का और ओवर हीट हो रहा है, सिर्फ एसी ऑन करने के बाद हीट हो रहा है। क्या प्रॉब्लम है मैं आपको बताऊंगा। कभी भी कोई भी ऐसी गाड़ी रहेगी ना तो एकदम एकदम ईजी समझ जाएंगे आप। तो अभी क्या हो रहा है इसमें, ये जो प्रॉब्लम है, ये एसी ऑन है ना, अभी एसी ऑन किया ना तो ही गाड़ी ओवर हीट हो रहा है। ये जो अपना लेवल है ना, ये टेम्परेचर हाई के ऊपर जा रहा है एसी ऑन करने पर ही, बाकी हमारा जो बाकी का सिस्टम है ना सब ऑन हो रहा है। तो चलो मैं आगे में बताऊंगा आपको क्या करने का, एकदम इजी, एकदम कुछ नहीं ज़्यादा करने का, मैं आपको बताऊंगा क्या करना पड़ता है। तो अभी पहले सबसे पहले आगे हम बोनट खोलते हैं। बोनट खोलने का और उसके बाद इसका जो मेन प्रॉब्लम है ना, कहाँ से मैं निकल रहा पानी, मैं आपको बताता हूँ। अभी ये जो डब्बा दिख रहा है ना, यहाँ से एसी ऑन करने के बाद यहाँ से डब्बा मतलब बैक मार रहा है, और इसमें तो ऐसा कुछ नहीं है प्रॉब्लम। अभी क्या हो रहा है, मतलब इसमें जो एसी लगा है ना तो ओवर हीट हो रहा है, बाकी का गाड़ी जो चालू रहेगा ना तो ओवर हीट कुछ नहीं होता। अगर एसी लगा दिया ना तो ओवर हीट होने लगता है। तो अभी क्या करते हैं, सबसे पहले पूरा बम्पर खोलेंगे, मैं आपको दिखाता हूँ उसमें प्रॉब्लम कहाँ से है। तो अभी ये जो कैप रहता है ना, कैप का भी प्रॉब्लम कभी कभी आता है, तो कैप वन पॉइंट वन का डाले, जो मतलब Hyundai का ओरिजिनल वाला कैप डाले, कभी भी कैप डाले ना तो बाहर वाला का मत डाले, कंपनी का डाले ओरिजिनल। तो अभी उसको पहले पूरा खोल लेते उसके बाद दिखाता हूँ। सो अभी हमने रेडिएटर खोल लिया, ये देखिए रेडिएटर का जो हाल है ना, ये पूरी तरीके से चोक है, जाम है, और अंदर से भी जो है ना वो पूरी तरीके से जाम है। तो इसको क्लीन करके लेकर, तो अभी हमने क्या किया, पूरा क्लीन किया, जो अंदर से भी रहता है ना रेडिएटर वाले, उन्होंने क्लीन किया, और बाहर से हमने पूरा उसको क्लीन किया है। सिर्फ रेडिएटर की वजह से जो एसी का प्रॉब्लम रहता है ना, एसी का, तो अभी देख सकते हैं आप आर पार का जो इधर उधर का नजर है ना पूरा दिख रहा है ना। तो पहले क्या होने का, पूरा रेडिएटर मतलब चोक था, ऊपर से भी बाहर से भी अंदर से भी वैसा ही चोक था, और जो मेन वन चोक रहता है ना, मतलब अंदर की वजह से अंदर से ही वही ये प्रॉब्लम करता है। तो अभी क्या करते हैं, पहले ये सबसे पहले इसको पूरा फिटिंग करेंगे, आपको लाइव एकदम प्रोफेशनल वो तरीके से मतलब आपको बताऊंगा। तो अभी लगाते हैं उसको। तो अभी इसको क्या करते हैं, फैन लगाने का, आपको फैन खोलने का रहेगा ना, तो यहाँ से देखिए ये जो लॉकिंग रहती है ना, ये फैन खोल सकते हैं आप ऐसे Hyundai Verna का। तो ये और ये जो डब्बा था यहाँ से ही लीक हो रहेगा। तो यहाँ पे यहाँ पे ये चार लॉक रहते हैं, स्क्रू एक भी नहीं रहता है, डायरेक्ट लॉकिंग लॉक करने का और उसके बाद फैन निकाल लेने का। तो अभी ये लगाते हैं और उसके बाद डायरेक्ट अपन फिटिंग करेंगे। तो मैं आपको बताता हूँ, अभी बहुत बड़ा वीडियो हो जाएगा इसलिए करके पूरा वीडियो नहीं बना पा रहे, तो जो जो मेन मेन है वही बता रहा हूँ आपको। तो अभी रेडिएटर यहाँ से लगाने का, और ये जो दोनों नीचे वाले दो माउंट है ना उसको लगा के रखें। और रेडिएटर खोलने के लिए आपको बम्पर खोलना पड़ता है, आगे का क्रॉस मेंबर खोलने का, बस उतना ही खोलने का, और वो रेडिएटर बाहर आ जाता है, ऊपर के जो बोल्ट रहते हैं वो। तो Verna का कभी भी रेडिएटर खोलना रहेगा तो ऐसा ही खोले। और इसके बाद ये लॉकिंग, ये देखिए यहाँ पे ये जो अपना कंडेंसर है ना एसी का, और इसको भी अभी एक बात बताऊंगा आपको, एकदम एसी आपकी चिल हो जाएगी, एकदम चिल, मतलब एसी एकदम कूल होने लगेगी। तो अभी यहाँ से ये देखिए, अगर एसी का चीज़ गैस भी सोख के है ना तो यहाँ से कर देंगे। तो अभी इसको पहले यहाँ से लॉक करते हैं, ये दोनों यहाँ से और वहाँ से दो, बस चार, एकदम आसान रहता है भाई Verna का, एकदम सिंपल है। तो अभी यहाँ से दो और ये यहाँ दो, ये दो लॉक कर देंगे और ये अपना हो गया। तो अभी क्या करते हैं मैं आपको बताता हूँ, इसी पूरा पाइप भी जितने भी खोले थे ना वो सब लगा लेने का, और उसके बाद तो अभी क्या किया, अभी हमने ये पाइप पूरा यहाँ से वहाँ तक का लगा लिया, ये सब जितने लॉकिंग थे ये सब दस के बोल्ट ये सब लगा लिए, माउंट विंड सब। तो अभी क्या करते हैं, पूरी तरीके से ये पूरा फिटिंग होने के बाद है ना, इसका मेन जो काम है ना वो मैं आपको बताता हूँ। मेन काम कभी भी क्या करने का, कभी भी आपका अगर एसी चिल्ड नहीं हो रहा ना तो इस पे कंडेंसर जो रहता ना, कभी भी एसी पे पानी मार, क्योंकि अभी गर्मी का और क्लाइमेट का मौसम है ना, बहुत मतलब गर्मी है, तो इसलिए करके यहाँ से अगर ये हवा पास नहीं हुआ ना तो एसी उतना ठंडा नहीं होता है। तो अभी हमारे पास मतलब एपीसी है जो गाड़ी को क्लीन करते हैं, तो हम ऐसा छिपा नहीं रहे, एपीसी से क्लीन करने का वो एकदम प्रोफेशनल तरीके से निकल जाता है। आपके पास कोई और लिक्विड रहेगा तो उससे मत ज़्यादा करे, और उसके बाद एपीसी रहेगा तो बेस्ट है। एपीसी से एकदम जो अंदर के पूरे फिंग्स के कचरे रहते हैं ना पूरे निकल जाते हैं। तो इसको क्या करेंगे, पूरा स्प्रे करेंगे और उसके बाद फिर मैं आपको बताता हूँ उसमें क्या करने का। डायरेक्ट आपके पास अगर पाइप है, अगर प्रेशर है पंप का तो उससे मारें, नहीं तो फिर बाकी का आप अपने जग से मारेंगे तो उतना प्रेशर से नहीं निकलेगा तो, लेकिन एसी चिल्ड होता है। अगर पानी गर्म कभी भी गाड़ी निकले ना गर्म में तो इसके ऊपर थोड़ा सा जग से नहीं क्या मग से पानी गिरा दे और उसके बाद वहाँ से क्लीन हो जाएगा। तो अभी हम पूरा फिटिंग कर लेते हैं और उसके बाद फिर लेके जाते हैं अपने वॉशिंग के इधर, और उसके बाद कंडेंसर पे कैसा पानी मारने का मैं आपको बताता हूँ। सो अभी हमने क्या किया, गाड़ी यहाँ पे लेके आई है। देखिए पहले कितना गंदा अभी देख सके, अब जैसा जैसा मैं प्रेशर मार रहा हूँ ना वो पूरी तरीके से क्लीन हो रहा है। ये जो कमाल है ना ये एपीसी का कमाल है, क्योंकि एपीसी एकदम पूरी तरीके आप नीचे का कचरा भी देख सकते हैं कितना ज़्यादा गिर रहा है, उसकी वजह से एसी भी चिल्ड नहीं हो रहा। और जो कंडेंसर जो पूरी तरीके से वहाँ से पानी आ रहा था ना, बैक मार रहा था एसी चालू करने के बाद, उसका चौकअप था उसमें, क्योंकि वो पूरा अगर पूरा सर्कुलेट नहीं होगा ना कूलेंट तो उसके बाद एसी चालू करने के बाद लोड लेगा और इंजन भी लोड लेगा, तो और उसके बाद फिर वहाँ से पानी बैक मारना चालू हो जाएगा। तो अभी इसको पूरा क्लीन करेंगे। अब देख सकते हैं आप नीचे से कितना ज़्यादा कचरा निकल रहा है। तो ये कंडेंसर पूरा जितना ज़्यादा क्लीन रहेगा आपका एसी उतना ही ज़्यादा चिल्ड होगा, बस ये जान ले। एसी अगर कंडेंसर के जो फिंग्स है आर पार अगर दिख रहे हैं ना तो समझो ठीक है, नहीं दिख रहे ना अगर आपको ऐसे तो उसके बाद फिर उसको क्लीन कराना जरूरी है। आप वॉशिंग के उधर भी आप जो भी बंदा रहेगा ना उसको बोलने का, और प्रेशर उतनी दूर से मारने का ना ताकि वो अंदर के फिंग्स टूटे ना, तो उसकी वजह से प्रॉब्लम आता है। सो अभी हमने क्या किया, पूरी तरीके से पूरा फिटिंग कर दिया है एसी को, वहाँ से वो कर दिया है। और ये टेम्परेचर अभी देखते हैं, मैं आपको दिखाता हूँ। अभी देखिए पूरी तरीके से एसी भी चालू है और यहाँ से कुछ प्रॉब्लम नहीं किया, वहाँ से भी और टेम्परेचर उतने का ही उतना ही पड़ा है, एक कांटा और बढ़ेगा बस उसके ऊपर, नहीं तो पहले क्या होने का फुल हो जाने का। तो ऐसा कोई भी प्रॉब्लम अगर ऐसे एक एसी का आया ना, एक दिए में एसी चिल हो गए, तो ऐसा ही करें। तो चलो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। जब तक अपने चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें, कॉमेंट करें।